हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। स्वागत है आपका एक और नए व्लॉग में। तो आज का जो व्लॉग है ना वो बहुत ही एक्साइटिंग होने वाला है, क्योंकि मैं इस दिन का ना बहुत दिन से वेट कर रही थी। मैंने ना कुछ India से बहुत सारा स्टफ़ मंगाया और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ उन box को खोलने के लिए। तो चलो पहले उठाते हैं उन box को बाहर से और फिर करते हैं उन box की Unboxing आप लोगों के साथ मिलकर।
तो चलो उठाते हैं बाहर से दोनों बॉक्सेस और करते हैं इनका Unboxing. दो बॉक्सेस आए थे और टोटल जो वेट है ना इन बॉक्सेस का वो अराउंड ट्वेंटी के जी था। मेरा प्लान था कि मैं टेन के जी सामान मंगाऊंगी, बट थोड़ा करते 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 वो ट्वेंटी के जी हो गया। और पता है ये box ना मेरे लिए एक तरीके से मिस्ट्री box भी है, क्योंकि इसमें कुछ ऐसा सामान भी है जिसका मुझे आइडिया भी नहीं है, क्योंकि जिसने ये बॉक्सेस मुझे भेजे हैं उसने भी हमारे लिए कुछ सरप्राइज़ शॉपिंग करके भेजा है जो हमने नहीं देखा है। तो वो मेरे लिए एकदम प्रॉपर सरप्राइज़ है। और वो ड्रेसेस भी मेरे लिए सरप्राइज़ है जो मैंने खुद ऑर्डर की है, क्योंकि मैंने जस्ट उनको देखकर ऑर्डर किया, मुझे नहीं पता कि कैसी होंगी, वो अच्छी लगेंगी या नहीं लगेंगी, क्योंकि जब तक आप चीज़ों को हाथ में नहीं देखो ना तब तक पता नहीं चलता कि वो कैसा है। तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ सब चीज़ों को देखने के लिए। तो सबसे पहले पुच्चू ने बोला कि मम्मा बड़ा वाला box ओपन करो, तो हमने बड़ा वाला box ओपन किया और खोलते ही हम लोग एक्साइटेड हो गए दोनों। मुझसे ज़्यादा वो लड़की एक्साइटेड हो रही थी कि इसमें क्या-क्या आ रहा है, क्या-क्या नहीं है। और देखो कितना एक्साइटेड होकर उसने स्टार्ट भी कर दिया खोलना। और मेरे हाथ में सबसे पहले ये आया। अब मैं कंफ्यूज हो गई कि ये है क्या। बाद में पता चला कि ये इसकी कैप का नीचे का जो नेक कवर होता है वो है, क्योंकि मैंने एक मंकी कैप ऑर्डर की थी। मुझे लगा था जो मंकी कैप होगी वो प्रॉपर मंकी जैसी होगी, बट ये डिफरेंट टाइप की मंकी कैप आई है। फिर निकले इसमें से कुछ पुच्चू के एथनिक वेयर्स, क्योंकि मैंने इसके लिए ना बहुत सारे एथनिक वेयर ऑर्डर किए हैं। यहाँ पर पूजा में हम लोगों को ना एथनिक वेयर की बहुत ज़रूरत पड़ती है। और जब मैं आई थी मैं ऑलरेडी अपने साथ छः बैग लेकर आई थी, लेकिन तब भी ऐसा लगता है कि मैं उन छः बैग में क्या लेकर आई, मुझे समझ में नहीं आता, हम मिलता ही नहीं है। और फिर मैंने इसलिए सोचा कि इस बार मैं थोड़ा अच्छे से ऑर्डर कर लेती हूँ। अपने लिए मैं एथनिक वेयर अच्छे से लेकर आई थी और बहुत सारे न्यू ड्रेसेस हैं जो मैंने अभी तक यूज़ नहीं किए, बट वेस्टर्न मैं थोड़े कम लेकर आई थी। मुझे लगा था कि वेस्टर्न तो वहाँ पर लोग पहनते ही हैं तो मुझे मिल जाएगा। यहाँ देखो इसके लिए निकला ये गिफ्ट। ये गिफ्ट इसकी नानी ने भेजा है, ये पोलर बेयर। ये इसके लिए बहुत एक्साइटेड थी कि कब मेरा वो पोलर बेयर आएगा और मैं उससे खेलूँगी। और फिर आया ये उसका बैग। इस बैग के लिए भी वो बहुत एक्साइटेड थी। ये बैग इसने खुद ही सिलेक्ट किया था कि मम्मा मुझे यूनिकॉर्न वाला बैग चाहिए और ये बटरफ्लाई वाला पॉकेट बैग। तो ये दोनों बैग इसके खुद के चॉइस के हैं जो इसने मंगाए। इन बैग के अंदर निकले कुछ मेरे कॉस्मेटिक स्टफ़। तो मैंने कुछ कॉस्मेटिक सामान भी मंगाया था, लेकिन इतना ही नहीं, मैंने बहुत सारा मंगाया था। बाद में पता चला कि courier में कॉस्मेटिक का सामान नहीं जा सकता, तो मेरा आधे से ज़्यादा सामान उधर ही रह गया। सिर्फ एक सनस्क्रीन और एक कुछ कॉम्पैक्ट आया है। फिर निकालना शुरू किया मैंने अपनी ड्रेसेस। जितनी ड्रेसेस मैं अभी तक निकाल रही थी ये सारी ड्रेसेस ना मीशो से हैं और ड्रेसेस मुझे अच्छी लग रही थी देखकर, मतलब मैंने ऐसे जस्ट छुई और मुझे बहुत अच्छी लगी। फिर मैंने निकालने स्टार्ट की यहाँ से जूते। मैंने शूज़ भी बहुत सारे मंगाए हैं क्योंकि स्पेशली हम दोनों को ना यहाँ पर शूज़ ही नहीं मिल रहे। ऐसा नहीं कि प्राइस लोग बोलते हैं कि यूएस में आपको ओरिजिनल प्राइस पे मतलब ओरिजिनल ब्रांड मिलेंगे और अच्छे प्राइस मिलेंगे, बट हो क्या रहा है कि हम लोग कहीं भी जा रहे हैं ना, हम लोगों को साइज़ ही नहीं मिल रहा है शूज़ का, तो वो बहुत प्रॉब्लम हो रहा है। ये ब्लैक ड्रेस बहुत सुंदर लगी मुझे, ये सुमन ने अपनी चॉइस से भेजी है, ये मेरे लिए सरप्राइज़ है, बहुत अच्छा। इससे पहले जो मैंने ड्रेस रखा वो भी सुमन ने ही भेजा है, वो भी बहुत अच्छा है। सुमन कौन है? सुमन मेरी ननंद है, वो मेरे हस्बैंड की एक बहन है, तो उसने ये सारा सामान हमें भेजा है। हमने उसको बोला था कि तुम ये सामान भेज दो, तो उसने भेजा। और ये सारा सामान ये भी मैंने मीशो से मंगाया, बहुत अच्छा है। तो सुमन अगर तुम मेरा ये वीडियो देख रही हो तो थैंक यू सो मच, ये बहुत बड़ा हेल्प है हम लोगों के लिए सच में। हमें समझ में नहीं आ रहा था कि कौन हमें सामान भेज सकता है कौन नहीं, क्योंकि जिस courier सर्विस से मैंने मंगाया ये कुछ ही स्टेट्स में अवेलेबल होती है, तो हमें उस अकॉर्डिंगली सामान मंगवाना था। देहरादून में ये courier सर्विस अवेलेबल नहीं है। और अब ये खोला मैंने पैकेट, इस पैकेट में निकला बहुत सारा पूजा का सामान। मैंने अपनी मम्मी को बोला था कि मम्मी पूजा का सामान ले लेना, क्योंकि मेरी मम्मी रिसेंटली मुंबई गई थी, तो ये सारा सामान मुंबई से आया है, तो मेरी मम्मी ने सारा सामान सुमन को दिया, इसलिए ये सारा सामान घर से और सुमन के थ्रू मेरे पास आया है। ये ड्रेस भी मैंने मीशो से मंगाया, बट इस ये मुझे अच्छा नहीं लगा तो घर में पहनूंगी। फिर मैंने निकालना शुरू किया तो इसमें निकले ये पुच्चू के ड्रेसेस। मैंने इसके लिए कुछ फ्लोरल ड्रेसेस मंगाए क्योंकि अब समर स्टार्ट होने वाला है, तो बीच जाने के लिए फ्लोरल ड्रेसेस बड़े अच्छे लगते हैं। ये ड्रेस भी मैंने मीशो से टॉप लिया है, बहुत ट्रेंडिंग टॉप है ये क्रॉप टॉप, और पुच्चू उसको देख के ना बहुत एक्साइटेड हो गई क्योंकि उसके लिए ये क्रॉप टॉप है और बहुत दिन से मुझे बोल रही है मम्मा आप क्रॉप टॉप ले लो ना, ले लो। देखो अभी अपना टी शर्ट ऊपर करके दिखा रही थी कि मम्मा ये वैसा वाला टॉप है क्या, तो ये उसके कहने से मैंने क्रॉप टॉप मंगाया, पता नहीं पहनूंगी या नहीं पहनूंगी। ये है एक छोटी सी कैप, इसमें से निकले बहुत सारे क्लचर, और ये कैप मैंने अपने लिए मंगाई है क्योंकि मुझे कैप चाहिए थी एक, लास्ट टाइम मैं जो लेकर आई थी वो अच्छी नहीं थी। और ये लड़की ना ना मुझे रिकॉर्ड करने दे रही थी ना सामान देखने दे रही थी, क्योंकि इतना एक्साइटेड हो रही थी, इसको ये हो रहा था ये भी निकाल के देखो वो भी निकाल के देखो। बच्चों का तो आपको पता ही है। ये वाला ड्रेस भी मीशो से आया है और मैंने सोचा नहीं था कि ये ड्रेस इतना अच्छा होगा, बहुत ही प्यारा ड्रेस निकला है। ये ड्रेस सुमन ने भेजा है, ये ड्रेस हमारे लिए सरप्राइज़ है पुच्चू के लिए, बहुत ही प्यारा कॉट सेट है, बहुत सुंदर लगा मुझे ये, ज़रूर मैं इसको पहनाऊंगी और शायद मैं इसको अभी रिसेंटली पहना दूंगी क्योंकि जल्दी दुर्गा पूजा आने वाली है, no so so sorry Saraswati Puja आ रही है, तो मैं सोच रही हूँ इसको सरस्वती पूजा में ये पहना देती हूँ। और ये ड्रेसेस मैंने इसके लिए मंगाई है। ये वाली ड्रेस है बेबी हग की, जो मैंने फर्स्ट क्राई से मंगाई है। स्टार्टिंग के टाइम पे ना फर्स्ट क्राई ने एटलीस्ट टू ईयर तक इतना अच्छा अच्छा ड्रेसेस मिला है ना मुझे, लेकिन अब जो जितना बड़ी हो रही है ना फर्स्ट क्राई में ड्रेसेस मिलना मुश्किल हो रहा है, वही सारा रिपीटेड स्टफ़ है, अब पसंद नहीं आता। अब ऐसा लगता है कि अब इसके लिए शॉपिंग बाहर से ही करना बनता है।
एक और ड्रेस निकली, ये ड्रेस ब्लैक ड्रेस थी और इस ड्रेस के लिए मैं सीरियसली बहुत एक्साइटेड थी क्योंकि ये ना बहुत सुंदर लग रही थी जब मैंने इसको देखा था। और सीरियसली जैसा मैंने सोचा था ये ड्रेस वैसी ही निकली है। तो मुझे बस ऐसा हो रहा है कि जल्दी जल्दी ठंड जाए और गर्मी आए और मैं सारी ड्रेस पहनूँ और बहुत ही एक्साइटेड हूँ। यहाँ पर निकला कुछ पूजा की सामान, ये मैंने छोटी छोटी दो मूर्तियाँ मंगाई थी तो ये मूर्ति यहाँ पर निकली। साथ ही साथ इस पैकेट में निकला साईं बाबा का एक बुक और येलो कपड़ा, क्योंकि मैं साईं बाबा को बहुत मानती हूँ और रिसेंटली मैंने थर्सडे के फास्टिंग स्टार्ट की है, तो जिसके लिए मुझे ये बुक और ये कपड़ा चाहिए था। मैंने यहाँ देखा बट मुझे नहीं मिला, तो मैंने सोचा जब सामान आ रहा है तो उसी में मंगवा लेती हूँ, तो ये भी मैंने मंगवा लिया। फिर देखो ये मैंने मंगाई एक कढ़ाई, जो कि एक स्टील की कढ़ाई है, क्योंकि मेरे पास जो कढ़ाई है वो एल्यूमिनियम है और मुझे बहुत लोगों ने कमेंट में बोला कि आपको एल्यूमिनियम यूज़ नहीं करना चाहिए, तो मैंने सोचा कि ठीक है आप लोग बोल रहे हो तो एक स्टील की कढ़ाई मैं मंगा लेती हूँ। फिर आए मेरे मसाले, ये मसाले मेरे घर से आए हैं, मम्मी पापा ने बनाकर घर पे प्रॉपर मसाले भेजे और ये देखो कितना खुश हो गई क्योंकि इसमें ना चिकन मसाले के पैकेट थे और उसे लगा कि बस नानू ने मेरे लिए चिकन मसाले के पैकेट भेज दिए, तो वो ये देख के बहुत खुश हो गई। और ये फिर और इसकी कुछ ड्रेसेस निकली। प्रॉपर तो मैं आपको सब नहीं दिखा पाऊँगी कि क्या-क्या है, कैसा कैसा है, थोड़ा-थोड़ा ही दिखा पाऊँगी कि कितना है। जब हम लोग ये कहीं जाएंगे, ड्रेसेस पहनेंगे और इन ड्रेसेस से रिलेटेड व्लॉग्स आएंगे, तब आपको सब कुछ देखने के लिए मिलेगा। और अगर आप चाहते हो कि मैं आपको मीशो का एक प्रॉपर हॉल दूँ जो ड्रेसेस मैंने मंगाई है विद लिंक और इसके कोड वगैरह, तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। मैं सारे ट्रायल करके वीडियो के साथ आपके साथ शेयर करूँगी, प्राइसिंग कितना रहा है, क्या रहा है, सब मैं आपके साथ शेयर करूँगी और इसका लिंक भी साथ में शेयर करूँगी, पर उसके लिए मुझे आपका कमेंट चाहिए होगा। फिर निकला वहाँ से ये मेन चीज़ जो हमने ऑर्डर किया, ये ना एक टेंपल है जो हमने मंगाया है India से, क्योंकि सेम चीज़ ना यहाँ पर जब हमने देखी, ये India में हमें पड़ी ट्वेल्व फोर्टी की और यहाँ पर सेम चीज़ है फोर हंड्रेड डॉलर विद टैक्स। तो फोर हंड्रेड डॉलर आप लगा लो अराउंड थर्टी थाउजेंड प्लस। तो आप थर्टी थाउजेंड में तो शायद मेरा ये सारा स्टफ़ आ गया हो गया और इतने में मैं यहाँ से एक टेंपल ख़रीदती, तो इसलिए मैंने ये टेंपल India से मंगाया है। बात ये नहीं होती है कि ना कि चीज़ें कितनी महंगी हैं, क्या है। प्रॉब्लम ये हो जाती है ना कि हम यहाँ पर इतना पैसा लगा कर भी ना वो सेटिस्फेक्शन नहीं लेते हैं जो हमें हमारे India वाले स्टफ़ में मिल जाता है, क्योंकि हम लोग उस India के स्टफ़ से यूज़ टू हैं। तो ये कुछ चीज़ें आई हैं मेरे हस्बैंड के लिए, कुछ T shirt same repeated colour. मैं परेशान हो गई हूँ उन रिपीट्स कलर से, बट क्या करूँ, उनको इस सब चीज़ों के अलावा कोई कलर पसंद ही नहीं आते। तो ये चार टी शर्ट उनके लिए मैंने मंगा दी, बोले रिपीट है तो क्या हुआ, मैं पहनूंगा। ओके। और ये करते करते ये box ऑलमोस्ट डन हो गया है। अब बारी आती है दूसरे box को खोलने की।
अब उठाते हैं ये छोटा वाला box और देखते हैं इसमें क्या निकला। भाई इसमें इतना सारा निकला, इतना छोटे से box में और क्या बचा होगा मुझे अभी समझ में नहीं आ रहा। अब ओपन करके देखते हैं कि क्या बचा होगा, क्योंकि मेरे अकॉर्डिंगली मैंने जितना कुछ ऑर्डर किया था सभी कुछ आ गया है, बट शायद थोड़े शूज़ और हैं जो हमने मंगाए थे वो नहीं निकले। तो होपफुली मुझे ऐसा लग रहा है कि इसमें से बस शूज़ ही निकलने वाले हैं और कुछ नहीं होगा। और लेट्स ही ओपन करते हैं। और ये देखो वो अपना कैप और सब कुछ लगा के बैठ गई, उससे ना बिल्कुल भी वेट नहीं हो रहा था चीज़ों के लिए। और वीडियो ख़त्म होने के बाद उसने अपने लहंगे पहन लिए, उसका एक लहंगा था इसमें, वो पहनकर वो घूमने लग गई। वो मतलब उससे वेट ही नहीं होता, वो मम्मा ये मुझे पहनना है, अभी पहनना है। उसका चुन्नी, उसका चोली सब कुछ पहन के पूरा घर में, और फिर उसके बाद मम्मा घूमर घूमर चला दो, और पूरे घर में उसने डांस करना शुरू किया। तो अब मैंने ओपन किया ये, और खोलते ही मुझे समझ में आ गया कि इसमें शूज़ के साथ और क्या क्या है। तो मैंने कुछ टी शर्ट्स भी मंगाई थी, यहाँ मैंने टी शर्ट्स ख़रीदी, बट वो टी शर्ट्स इतनी बेकार है कि मैं उनको यूज़ भी नहीं करती हूँ। आपको मोस्टली मैं रिपीटेड टी शर्ट्स में ही देखने के लिए मिलूँगी, क्योंकि मुझे वो टी शर्ट्स कंफर्टेबल नहीं हो रही थी। तो मैंने सोचा ये कंफर्टेबल वाली कुछ टी शर्ट्स मंगा लेती हूँ। तो ये टोटल शायद आठ टी शर्ट है। अब मुझे ना थोड़े डार्क कलर पहनना ही पसंद है, मैं लाइट कलर प्रेफर बहुत कम करती हूँ, इसलिए मैंने बोला था कि जितने डार्क हो उतने भेजना। ये भी उसकी बुआ ने भेजा, ये तो ये उसके लिए सरप्राइज़ है। तो मैंने जितने डार्क हो सकते थे उतने मंगाए। ये मेरे हस्बैंड के लिए कुछ शर्ट्स मैंने मंगाई है, ये मैंने मिंत्रा से ऑर्डर करी थी और बहुत अच्छी शर्ट आई है, मतलब हम दोनों को बहुत अच्छी लगी ये वाली शर्ट भी और एक और शर्ट दूसरी थी। अब यहाँ पर हम लोग चेक कर रहे थे मेरी टी शर्ट्स, और यहाँ पर बीच में वो लड़की डांट भी खा रही है मुझसे कि बेटा परेशान मत करो। तो मैंने टोटल आठ टी शर्ट मंगाई है अलग-अलग सारी क्या बोलते हैं डार्क शेड्स में। तो अब मैं अपने टी शर्ट्स देख रही थी सारी खोल खोल के, और सारी टी शर्ट्स बहुत अच्छी लगी मुझे। मैंने मैंने सोचा था कि ये सारे टी शर्ट्स ना मैं घर में पहनूंगी, बट टी शर्ट्स के प्रिंट्स इतने अच्छे थे। कुछ टी शर्ट्स मैंने सोचा कि इधर उधर निकलने के लिए भी रख देती हूँ, क्योंकि अभी गर्मी आएंगी और कंफर्ट इतना होता है ना, टी शर्ट डाली जीन्स डाली कहीं भी जाना हो फटाफट से टी शर्ट डालो और निकल लो। मतलब मैं इसी टाइप की हूँ, मुझे ऐसे ही पसंद है कि एकदम से फटाक से जो पहनो और निकल लो। ज़्यादा मुझसे नहीं होता ये सब पहनना। हाँ कभी कहीं जाना है तो फिर मुझे लगता है कि चलो ठीक है थोड़ा अच्छे से रेडी हो जाओ, अदरवाइज़ अगर आप मुझे बोलोगे कि बाहर जाना है तो नहीं, बस टी शर्ट डालो जीन्स डालो हो गया। ये शर्ट भी मैंने अपने हस्बैंड के लिए लिया, बहुत अच्छी लगी मुझे चेक में, ये भी मिंत्रा से आई। उसके बाद जितने शूज़ मैंने ये मंगाए हैं सब मिंत्रा से आई। ये रेड टेप के शूज़ हैं और ये शूज़ मुझे बहुत पसंद आए थे और सच में क्वालिटी वाइज भी बहुत अच्छे निकले हैं। ये शूज़ भी हमारे सारे मिंत्रा वाले शूज़ हैं, तो मिंत्रा की क्वालिटी तो थोड़ी अच्छी रहती है, मिंत्रा अमेज़ोन, इस पर तो आप ट्रस्ट कर सकते हो। ये भी ये मैंने अपने लिए मंगाए हैं, लेकिन जब मैंने इनको ट्राई किया ना ये मुझे हल्के से लूज़ हो गए। नॉर्मली मुझे थर्टी सेवन आता है लेकिन ये थर्टी एट आया है, तो आप समझ सकते हो एक नंबर का डिफरेंस है, तो हल्का सा लूज़ है, लेकिन मुझे लगता है कि अगर मैं उसके साथ पहनूंगी सॉक्स के साथ तो चलेगा। ये ब्लैक भी मैंने अपने लिए मंगाया, हम दोनों ने दो एक जैसे ब्लैक दोनों एक जैसे लिए हैं क्योंकि पुच्चू के पास ऑलरेडी ब्लैक थे। और ये जो स्लीपर्स है ना ये मेरे एवरग्रीन स्लीपर स्लीपर्स हैं, मतलब सैंडल्स हैं खादीम्स के।
जो मैं कभी भी नहीं छोड़ सकती। मतलब मुझे जो जानता है उन्होंने मेरे पैरों पे ही हमेशा देखा होगा, मुझे ये इतना पसंद है, मैं चाहे इसको ज़िंदगी भर पहन सकती हूँ, इतना कंफर्ट है और इतना अच्छा है। और ये निकली पुच्चू की कुछ अनारदाना गोली। भाई बहुत खुश हुई वो इनको देखकर, क्योंकि उसके नानू उसके लिए ये लेकर आते थे और स्पेशली उसके नानू ने ये उसके लिए भेजी है। और ये देखो टोटल आठ सेट मैंने सिर्फ जूतों के मंगाए हैं और इतने सारे कपड़े मैंने मंगाए। तो ये था मेरा India से आने वाला सामान। आप लोगों ने सब कुछ देखा, क्या आया कैसे आया। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। मैं मिलूंगी अगले व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।